का डिमांड रहता है, कार्यकर्ताओं के डिमांड से हमारे संरक्षक महोदय ने इसी बात रखी है कि जनता दल यूनाइटेड के लोग ही नहीं चाहते होंगे, चाहे जो मंत्री बनाए जाएंगे और लोग जो बचेंगे उनकी भी इच्छा रहती है, लेकिन इच्छा होना और सबको मिलना ये असंभव सी बात होती है। उन लोग जो करना है करें, हम समझते हैं कि उनके बस की बात नहीं है। खेला तो होता ही है, दो खिलाड़ी होते हैं, लेकिन उनको एक मजबूत खिलाड़ी मिल गया है।
बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार हो चुका है और हमारे साथ हैं बिहार के मंत्री संतोष कुमार सुमन, हिंदुस्तान अवामी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। इन्हें भी दो विभाग मिला है, जरा जान लेते हैं, क्या सर खुश हैं दोनों विभाग से?
देखिए, एक खुशी और कोई ऐसा गम की बात नहीं है, है कि आपको अपने दायित्वों का निर्वहन करना है। आप समाज के प्रति आपका एक दायित्व है और जिस दायित्व के लिए आप यहाँ पर हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी का एक प्रिविलेज है, उनकी इच्छा से मंत्री आप बने हैं और उनकी इच्छा से विभागों का बंटवारा होता है। जो भी विभाग मिला है, हम समझते हैं कि हम अपनी कैपेसिटी के अनुसार उसमें काम करेंगे, जस्टिफाई करने का कोशिश करेंगे और पूरी तन्मयता से और अपना हंड्रेड परसेंट देने का काम करेंगे और कोशिश करेंगे जो विश्वास माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझ पर दर्शाया है, उस विश्वास में हम खरे उतरें। बाकी आगे हम समझते हैं कि सब ठीक ही होगा।
लेकिन डिमांड तो आप लोग को था दो मंत्री पद।
देखिए, पार्टी के तौर पर डिमांड हो सकता है और कार्यकर्ताओं का डिमांड रहता है, कार्यकर्ताओं के डिमांड से हमारे संरक्षक महोदय ने इसी बात रखी है। लेकिन हम जब एनडीए में हैं और जब एनडीए में माननीय नीतीश कुमार जी आए, माननीय मुख्यमंत्री जी शामिल हुए, तो हम लोग शुरू से ही कहीं भी रहते हैं, पूरी निष्ठा के साथ रहते हैं और अनकंडीशनल सपोर्ट करते हैं। किसी व्यक्ति की अपनी इच्छा हो सकती है, किसी पार्टी की अपनी इच्छा हो सकती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कोई इच्छा की पूर्ति होती है। लेकिन उसके कारण हम लोग कहीं पर इस तरह की बातें नहीं करेंगे कि जिससे ये गठबंधन को, चाहे हमारे लोगों को जिनका हम प्रतिनिधित्व करते हैं, उनका नुकसान हो। ओवरऑल तो हर हर व्यक्ति, हर गरीबों की आवाज़ बनने की हम कोशिश कर रहा है और जिस कैपेसिटी में रहेगा वो अगर सत्ता में थे तो भी ठीक था, सत्ता में नहीं थे तो भी संघर्ष करके हमने अपना जो हमारी क्षमता है पार्टी की उस हिसाब से काम कर रहे थे और आज भी हम लोग वापस आए हैं और जिस कैपेसिटी में काम करने का हमको सौभाग्य प्राप्त हुआ है, निश्चित तौर पर हम काम करेंगे। बाकी डिमांड जीवन में किसी व्यक्ति की ख़त्म नहीं होती है, हर व्यक्ति को कुछ मिलता है तो कुछ की चाहत होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उस चाहत में कोई खेल बिगाड़ दे, ऐसा कर दे, ऐसी कतई हम लोग नहीं है। हम लोग आदरणीय नरेंद्र मोदी जो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री हैं, उनके प्रति पूरी निष्ठा है और उन्हीं निष्ठा के साथ, क्योंकि हम जान रहे हैं कि एकमात्र नेता हैं कि गरीबों को देखते हैं, पूरे देश और दुनिया उनको मानती है और सब लोग उनको आशीर्वाद देते हैं। तो हम लोग भी उनके साथ विकास के उस रथ पर हम लोग भी चढ़े हुए हैं और हम समझते हैं उनके सहारे ही विकास हम उन गरीबों तक पहुंचाने का कोशिश करेंगे जिनकी हम आवाज़ उठाते हैं। और यही सही फोरम है, यही सही जगह है। बाकी मिलना, बनना, बिगड़ना, ये सब चलता रहे।
यानी मान लिया जाए कि हिंदुस्तान आवामी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन ने जो पहले कहा था कि दो मंत्री पद, अब एक मंत्री से ही संतोष कर लेंगे आप?
देखिए, हमने कभी नहीं कहा था।
आपकी पार्टी की ओर से।
हमारे पार्टी की तरफ से हमारे संरक्षक महोदय का डिमांड है और उन, उनकी बात भी अगर आप गौर से सुनेंगे तो उन्होंने कहा था कि हम नरेंद्र मोदी जी के प्रति आस्था रखते हैं और हमें ही रहेंगे। तो मांग कर वो उन्होंने मांग किया। जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत है कि जो अगर अगर मंत्री के रूप में हमसे पूछते हैं तो जो मुझे मिला है उससे हम संतुष्ट हैं और उसमें पूरा काम करने का कोशिश करेंगे। पार्टी के कार्यकर्ताओं का डिमांड रहता है, हर पार्टी के लोग, हर घर में लोग, हर जगह, हर संगठन में लोग ज़्यादा चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि जनता दल यूनाइटेड के लोग ही नहीं चाहते होंगे, चाहे जो मंत्री बनाए जाएंगे और लोग जो बचेंगे उनकी भी इच्छा रहती है, लेकिन इच्छा होना और सबको मिलना ये असंभव सी बात होती है, क्योंकि आ, सीमित संसाधन चाहे सीमित वो सीटें हैं उतना ही सीट मिलेगा और सबको नहीं मिल सकता है। ये इरिस्पेक्टिव कि आप बहुत सारे लोग डिज़र्व भी करते हैं, डिज़र्विंग लोगों को नहीं मिलता है और उनको भी इंतज़ार करना पड़ता है। ये तो पार्टी का अनुशासन होता है और ये अनुशासन का पालन जीवन में व्यक्ति को करना चाहिए। यही अनुशासन आदमी को आगे बढ़ाता है, ले जाता है। ये समय का अपना अपना हिसाब है। किन्हीं का अगर वो समय आता है कि उनको काम करने के लिए दायित्व मिलता है तो उनको अपने काम का, अपने कार्य का निष्पादन पूरे तन्मयता के साथ, पूरे सही तरीके से डिवोशन के साथ काम करना चाहिए। तो मुझे जो चीज़ मिला है मैं अपना हंड्रेड परसेंट दे के वो काम करूँगा। पार्टी का काम अपनी अलग है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते अपने कार्यकर्ताओं की भावनाओं का भी मैं सम्मान करता हूँ। अगर वो मुझे हमारे पास आके कहेंगे कि हमें और सर मिलना चाहिए, चाहे हमें और भी कुछ करना चाहिए, तो उनकी भावनाओं को भी देखना है, उनका भी उनको भी संरक्षण करना है। लेकिन पार्टी अगर आज मंत्री के रूप में कहेंगे जो मिला उसे संतुष्ट है। और एक चीज़ तो फैक्ट है कि हम एनडीए में हैं और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के पर विश्वास रखते हैं और हम लोग उनके साथ मजबूती के साथ खड़े हैं और बिहार में 40 के 40 सीट उनके झोली में हम लोग मिल करके देने का काम करेंगे।
लेकिन समय अभी है, बारह तारीख को Floor Test होना है। आरजेडी का कहना है कि वो खेला कर सकती है, उनकी निगाहें आपके ऊपर है।
वो सब बेकार की बातें हैं और ये सब किसी को कमज़ोर करने की बातें होती हैं। जब आप संघर्ष करते रहते हैं तो लोग इस तरह का शगुफा छोड़ देते हैं कि किसी के ऊपर उसकी क्रेडिबिलिटी डाउटफुल हो जाए। तो एक क्रेडिबिलिटी डाउटफुल बनाने का एक खेल है और उस खेल को हम लोग समझते हैं, इसलिए हम लोग ये इन प्रकरण कारणों में नहीं जाते हैं।
एक सीधा हमारा रास्ता है, वो है एनडीए का रास्ता है, एक सीधा रास्ता है, विकास का रास्ता है, और जहां है निष्ठा के साथ हैं, उन लोगों को अपना बोलने दीजिए, उन लोग जो करना है करें। हम समझते हैं कि उनके बस की बात नहीं है। खेला तो होता ही है, दो खिलाड़ी होते हैं, लेकिन उनको एक मजबूत खिलाड़ी मिल गया है। पाकिस्तान कितना कोशिश कर ले, इंडिया को नहीं से नहीं जीत पाएगा, वो जीरो पर आउट हो जाएंगे और उनकी बुरी गत होगी। आने वाला समय में आप देखिएगा, हम लोग विजेता हैं, विजय बन के पुनः निकलेंगे।
यानी भविष्य में संभावना है कि अगर पार्टी के नेता, अगर कह-, पार्टी के कार्यकर्ता कहते हैं कि आगे हमें एक और मंत्री चाहिए, तो क्या आप बात रखेंगे आगे?
देखिए, आप बार बार वही बात बुलवाना चाहते हैं कि विवाद हो जाए, लेकिन मैं तो कहता हूँ, कार्यकर्ताओं की भावना का संरक्षण करना एक राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में मेरा काम है। और लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम किसी कारण से, उसके कारण हम हमारे रिश्तों में, चाहे हम जिस काम के लिए हम आए उसमें कहीं पर उस पर फर्क पड़ता हो, ये सब नहीं होना चाहिए। और जो मिलता है हमारे, जो हम लीडरशिप में विश्वास रखते हैं, माननीय नीतीश कुमार जी हम लोग के कैबिनेट के मुखिया हैं, और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी और चाहे भारतीय जनता पार्टी जिनके साथ हम लगे हुए हैं, उनका भी हम सम्मान करते हैं। और हम लोग मांगने में विश्वास नहीं रखते हैं, हम जानते हैं कि हमारे अंदर क्षमता है, अगर हम काम करेंगे तो बिना मांगे सब चीज़ मिल जाता है।
एक आखिरी सवाल, जो दो विभाग आपको मिला, आपको नहीं लगता कि कोई और विभाग भी मिलना चाहिए था आपको?
लगने को तो हर व्यक्ति को लगता है, लेकिन ये विभाग भी तो किसी के पास जाना ही चाहिए ना। विभाग देखिए, मंत्री पद बड़ा होता है, विभाग कोई बड़ा नहीं होता है। जो भी विभाग है सब जनहित के लिए होता है, और आप किसी विभाग के माध्यम से जन सेवा कर सकते हैं। तो हम समझते हैं कि यही मेरा रास्ता है, उसी रास्ते पर चल करके उस रास्ते को और मजबूत करेंगे, उस रास्ते को और साफ करेंगे, उस रास्ते में और विजन लाएंगे, उस रास्ते में गरीब का कैसे कल्याण हो ये देखने का आएंगे।
धन्यवाद। तो ये थे मंत्री संतोष कुमार सुमन, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि एक मंत्री होने के नाते इन्हें जो मिला है उससे ये संतोष कर रहे हैं। सुजीत कुमार, Bihar Tak, पटना।